प्रदेश और प्षेत्र की पच्छाण वखक पहनावाबीचे वखक भूलिगा शाचे और मुझे के संस्कुतियों सब्यत्राचे आज इन बात्ची पर हमर दगड़ बात काना कुण तक्ख्यात परिधान विशेशक्या श्री केलाश संद्र भट गूपिश पटा अमरे बीच मचने आप लोग राजी कुछी आनन्द मंगर सब बढ़िया बढ़िया अनन्द जैन्द बहुत बाश्यों कामना सुनु दरूता बतों ला कि भट जी न अपन यी परिधान मा नई प्रियोग केरी की करफा गा उतुरा खंड का यी परिधान थे विश्व में जात कर रहा हुआ कि अगर एक यहां से अधर इस्टेट गया तो मैं वहां किसी आदमे की से में टोपी देखी है तो मैंने उनको पूछा कि भाई सब्सक्राइब थोड़ा पूस लेता है इतने दूरी टोपी आया है तो भई बनाया तु मैंनी है लेकिन आई कहां से क्या क्या इसका पीछे कि अगर बहुत अची टोपी बनाते रिये स्वेर भी आपकी बात करा देता हूं साब कितनी टोपी अची तो फिर मुझे लगा कि हारी यादे मुझे पहचानता है नहीं मेरे बारे में जो की अच्छी फेंग रहा है लिगे निगने क्या क्या जा अगर मैं कहता हूं कि मैं कि अगर मुझे बड़ अच्या लगा कि अपना एक रोज्यार करते हैं कि कप्रसीलिय काम करते थे लेकिन कुछ इहां के जो सिल्वर्टी फोग गया है उन्होंने मुझे कहा कि आप कुछी जब करते हैं अच्छी डिरस बनाते हैं तो आप कम से कम यह भी सोथ करिए कि पहड का आदमी क्या पहनता था इससे पूर्वे तो फिर कुछ ऐसा ही मुझे बस यह वाक्या जो कि मेरे को चूए और फिर मैंने अपना ट्रेडिशनल ड्रेसों पे काम करना सुरू किया और उसमें सोध अभी करी रहूं और करते आ रहूं और आगे भी करता रहूं इहां पहाड कि अजमाने में तुपियां जातार आव सकता के साथ से तुपियां थी मत जिसको जो कंपडेवल लगा जिससे जिसको बेनिफित हो रहा है और ठंड से गरम से तुपियां इसे होती थी कि उनको पहने के बाद आदमी का 25-30-30 किलो सीर पर लेके जाता था ता है किसीने कपड को भी थोड़ा बांद जिया तो तुपि का रूब ले रहा है फिर धीर धीर करने जैसे फैसन का दौर चलता गया लोगों ने कुछ ही सोचा कि थोड़ा इसको ऐसा मोटलाइज किया जाए तो थोड़ा टोपिका रूब लेते जिए जिए और चलता गया पहाड दर्साइब पहाड में इस पहाड में दोई चीज हमारे पास है एक हमारे पाड़ पत्थर है और एक हमारे पार गंगा और जमना है जो नीचे जाके सब कुछ पिलेन को देती है यहां से खाली क्या हुआ हुए यहां से पत्थर भागा ले जाती है जो पत्थर उसके बसका नहीं होता हुए यही चोड़ के जाती है तो उन पत्थरों पर हम लोग गिसते है यहां पाहार का आद में गिसता है और उसी पत्थर के जैसा बन जाता है जोन नदीज जितने उपर से गिरती है उतने आगे के सफर तया करती है तो मेरा यही मेन कि इसको नए यूवाफीरिज सीखे तो जजादते नही कम से कम हम हम साठ साल उस यूवाफ की अकर उमर मानते तो यह काम जो आज का कम से कम दस साल का बच्चा सीखता है तो पचास साल तक तो यह संस्कृति ख़तम हो नहीं सकती है जो काम जो चीज तुम्हारा मन कहता है कि करो वो मेरे ख्याले में सबसे बड़ी सीख वही है और वही जिन्दगी है कि मैं तो गोर्मनेंट जोब में था अच्छी तंगा मिल लेदी लिगन वा फिरी का खाना पीन आता हो फिरी का पसंद आता हो कि हमें काम करना है तो मजात है फिर हमने ओचोड़ कर लिए मुझे काम ही करना है बस सुकून इतर मिला तो इतरा गई खला है कर दो झार हमें तो आता है पेला व